दोस्तों, आज हम एकदम कम तेल में सूजी से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बना के तैयार करेंगे। और ये नाश्ता ना बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। इस नाश्ते को ना हम बिल्कुल कम मसालों के साथ में, साथ ही सिंपल तरीके से हम बनाएँगे। और ये नाश्ता ना आपकी पूरी फैमिली को ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। suji ka nasta बनाने के लिए यहाँ मैंने कढ़ाई के अंदर एक चम्मच तेल डाल दिया है। और तेल गर्म हो जाए उसके बाद में हम डालेंगे एक चम्मच राई। और राई जैसे ही तड़क जाए तो इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च और मिर्च के साथ में डालेंगे कुछ कड़ी पत्ते। तो बस इस तरह से लगातार चलाते हुए हमें तेल में हरी मिर्च और कड़ी पत्ते को अच्छे से भून लेना है। और भून लेने के बाद में इसमें हम डालेंगे पानी। यहाँ पर मैंने एक कप पानी डाल दिया है और ये देखिए मैं आधा कप पानी और इसमें डाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने कुल मिला के डेढ़ कप पानी डाला है। चिली फ्लेक्स डाल देंगे हम एक चम्मच और आधा चम्मच हम नमक डाल देंगे। अदरक का पेस्ट डाल देंगे एक चम्मच। तो बस यहाँ हमें सभी को अच्छे से मिला लेना है। तो यहाँ पर हम पानी में उबाल आने देंगे और उबाल आने के बाद में इसमें हम डालेंगे सूजी। यहाँ पर मैं लगभग एक कप सूजी डाल रही हूँ। तो ये देखिए सूजी डालते जाना है और मिलाते जाना है। एक बात का ध्यान रखना है कि सूजी डालते टाइम गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा कर देना है। तो बस यहाँ पे सूजी को इस तरह से लगातार चलाते हुए डो के फॉर्म में आने तक हमें इसे सूजी को पकाना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं सूजी ने पूरी तरह से पानी सोख लिया है। तो बस हमें करना क्या है, गैस बंद कर देंगे और ढककर पाँच से दस मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। ढककर रखने से क्या होगा ना, सूजी हमारी अच्छे से फूल जाएगी। यहाँ पर हम सूजी को बाउल के अंदर निकाल लेंगे और थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे। एक बात का ध्यान रखें, हमें सूजी को पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है। तो यहाँ पर हमें इस तरह से मसलते हुए हमें डो बनाकर तैयार कर लेना है। जैसे हम रोटी का आटा लगा के डो तैयार करते हैं ना, बस हमें वैसे ही तैयार करना है। तो हमें करना क्या है, अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे। डो में से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और छोटे-छोटे बॉल्स इस तरह से हम बना के तैयार कर लेंगे। यहाँ पर बॉल्स का साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा रख सकते हैं। मैं यहाँ पर बिल्कुल छोटे ही बॉल्स बना रही हूँ। छोटे बॉल्स बनाने से क्या होगा ना, जल्दी स्टीम हो जाएंगे और साथ में टाइम भी कम लगेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सभी बॉल्स बना के तैयार कर लिए हैं। बच्चों को ना ये नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा, तो आप एक बार ज़रूर बना के देखें। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने सभी बॉल्स बना के तैयार कर लिए हैं। यहाँ पर मैंने बॉल्स को स्टीम करने के लिए प्लेट ली है और प्लेट में हम लगा देंगे तेल। और अगर आपके पास में प्लेट नहीं है तो जाली वाली छन्नी आती है ना, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस हमें करना क्या है, प्लेट के अंदर हम सभी बॉल्स इस तरह से रख देंगे।
जितने आ जाए हम उतने बॉल्स इसमें रख देंगे, बाकी हम बाद में स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए मैंने बर्तन में पानी गर्म होने पहले ही रख दिया था और इस तरह से हम प्लेट रख देंगे और ढककर हम इसे लगभग 10 मिनट तक स्टीम करेंगे। यहाँ पर बॉल्स को 10 मिनट हो चुके हैं तो अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। और ये देखिए बॉल्स पूरी तरह से ठंडे हो चुके हैं और अच्छे से स्टीम भी हो चुके हैं। और ये देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने हैं। और अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप इस नाश्ते को ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन हम इसे और टेस्टी बनाएँगे। इस नाश्ते में हम लगाएँगे तड़का। तड़का लगाने के लिए यहाँ मैंने कढ़ाई के अंदर तेल डाल दिया है। तेल गर्म हो जाए तो आधा चम्मच राई डाल देंगे और आधा चम्मच हम जीरा डाल देंगे। राई जीरा तड़क जाए उसके बाद में हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। हींग से क्या होगा ना, नाश्ते का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा। एक चम्मच डाल देंगे सफ़ेद तिल और साथ में हम डालेंगे कुछ कड़ी पत्ते और कड़ी पत्ते के साथ में हम डाल देंगे थोड़ी सी हरी मिर्च। और आप तीखा ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं तो हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं। तो बस यहाँ लगातार चलाते हुए हमें सभी को अच्छे से भून लेना है। और भून लेने के बाद में इसमें हम डालेंगे सूखा नारियल तीन बड़े चम्मच। यहाँ पर हमें नारियल पाउडर को भी अच्छे से भून लेना है। यहाँ पर हमें नारियल पाउडर को ज़्यादा नहीं भूनना है, लगभग एक से दो मिनट ही भुनेंगे। यहाँ पर नारियल का कच्चापन निकल जाए, बस हमें उतना ही भुनना है। तो अब हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स एक चम्मच और साथ में बढ़िया सा नाश्ते को टेस्ट देने के लिए सांभर पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच। यहाँ पर सांभर पाउडर को भी नारियल के साथ में थोड़ा सा भून लेंगे और भून लेने के बाद में इसमें हम डालेंगे बॉल्स जो हमने स्टीम करके रखे थे ना, बस हमें वही डाल देना है। तो बस यहाँ हमें बॉल्स को डालकर मसालों के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेना है। वैसे तो यहाँ नारियल पाउडर डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि नारियल पाउडर ज़रूर डालें। इससे नारियल का जो फ्लेवर है ना, इन्हेंस होके आएगा। तो अब हम सूजी के इस नाश्ते में डाल देंगे ढेर सारा हरा धनिया और धनिया डालकर हम सभी को अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए सूजी का गर्मा गर्म नाश्ता बनके हमारा तैयार हो गया है। तो गैस बंद कर देंगे और ठंडा होने के बाद में हम इसे सर्व करेंगे। आप इसे सॉस के साथ में, चटनी के साथ में इंजॉय करें। पूरी तरह से हेल्दी नाश्ता है क्योंकि इसमें हमने बहुत ही कम तेल का यूज़ किया है। इस नाश्ते को आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। ये नाश्ता ना बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाला है, यानी आपके पूरी फैमिली को ज़रूर पसंद आएगा। इस नाश्ते को आप ज़रूर बना के देखें। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली मुलाकात होगी नई मज़ेदार रेसिपी के साथ।